हम प्रित्वी की अंतरिक सन्रचना की तरफ एक बार फिर आएंगे तो प्रित्वी का अंतरतम कैसा है यद्यपी हमने कुछ भौतिक कारक के माध्यम से कुछ रासाइनिक विशलेशन के माध्यम से प्रित्वी के अंतरतम को जानने का प्रियास किया है लेकिन निरंतर जो खोज हो रही है इन खोजों से आधुनिक विद्वानों ने प्रित्वी के आंतरिक स्थिती को जो बताया है वो कुछ इस प्रकार से है पृत्वी का उपरिभाग crust कहलाता है और यह crust की जो गहराई है लग भग 100 किलोमेटर तक होती है crust के नीचे का हिस्सा mental और उसके नीचे का हिस्सा core कहलाता है यह जो crust है जैसा बच्चों मैंने भी बताया कि धरातल जो हमारी पृत्वी है यह पृत्वी मूव कर रही है रोटेट हो रही है इसमें घुरुनन की कृरिया यह परिब्रहमन की कृरिया निरंतर होती 24 घंटे में प्रित्वी घूमती है तो ये जो घूमने की प्रक्रिया है आधुनिक विद्वानों का ऐसा मत है कि प्रित्वी के उपर की जो घूमने की गती है उसकी तुलना में प्रित्वी के भीतरी खेत्र में घूमने की गती में परियाप्त अंतर आता है और यह जो अंतर है ये घनत्व की स्थिती पर निरभर करता है केंद्र में घनत्व निरंतर बढ़ रहा है तो इसकी गती में भी परिवर्तन आ रहा है और इसी परिवर्तन के कारण आये हम इसको समझने का प्रयास करेंगे तो जो सबसे उपरी भाग है यह क्रस्ट का निचला हिस्सा क्रस्ट के ही नाम से इसे हम जानते हैं इसकी जो गहराई है लगभग 100 किलोमेटर तक की गहराई है लेकिन जहां पर महाद्वीप और महासागर आपस में मिल रहे हैं बच्चो महाद्वीप जो है बहुत हलके पदार्थों से बना और महासागर उससे कुछ भारी पदार्थों से महासागर का निर्मान हुआ है याने महाद्वीपों का घनत्व कम है महासागरी क्षेतर में घनत्व कुछ अधिक है तो महाद्वीप और महासागर निरंतर एक दूसरे से टकरा रहे हैं इसको हम प्लेटे या प्लेट विवर्तनी की कहते हैं तो जहां पर महाद्वीपी प्लेट के नीचे महासागरी प्लेट टकराती है और महासागरी प्लेट अंदर की तरफ घुसने लगती है तो उस घुसने उस खेतर में जो घूमने की गती है जो यह गती में कुछ अंतर कुछ भिन्नता आ जाती है तो यहां की जो भिन्नता है इसे हम कोनरेड डिसकंट्यूनिटी या कोनरेड असांतत्यता या भिन्नता कहते हैं यह भिन्नता महादीप और महासागर की प्लेटों के पास में होती है जैसा मैंने अभी आपको बताया कि प्रित्वी का निचला हिस्सा जो की क्रस्ट 100 किलोमेटर की गहराई तक क्रस्ट कहलाता है यहां पर जो क्रस्ट के क्षेत्र में प्रित्वी का जो क्रस्ट का जो घंटव है यह घनत्व कुछ बढ़ जाता है, यहाँ पर घनत्व लगभग 100 किलोमीटर की गहराई में 3.5 तक भी पहुँच जाता है, जबकि उपर का घनत्व 2.5, 2.7 जो धरातल का घनत्व इसके नीचे में 2.7 से कुछ अधिक है और यहाँ पर घनत्व लगभग 3 तक पहुच जाता है यहाँ पर तापमान भी निरंतर बढ़ रहा है, बच्चो आप जानते हैं कि पृत्वी के भीतर में तापमान बढ़ने की जो प्रवरित्ती है, यहाँ लगभग 20 से 30 डिग्री सेंटिग्रेट पर किलोमीटर की गहराई में तापमान बढ़ रहा है, लेकिन यह पूरी गहर तक नहीं है, यह जो प्रवरित्ती है लगभग 40 किलोमीटर तक ही पाई जाती है, उसके बाद तापमान बढ़ता है, लेकिन तापमान बढ़ने की दर कम हो जाती है, लगभग 100 किलोमीटर का जो क्षेत्र है, यहाँ पर तापमान की स्थिती यह 800 से 1200 डिग्री सेल्सियस तक होता है, और इतना अधिक तापमान होने के कारण यहाँ पर जो चट्टाने हैं, यह चट्टाने लगभग गलनांक में यानि पिघलने की स्थिती में आ जाती है, लगभग पिघल जाती है, इतने अधिक तापमान में चट्टाने पिघल जाती है, और इस यह जो पिघली यह चट्टाने इस ख्षेत्र में बहुत ही धीमी गती से प्रवाह कर रही है इस धीमी गती से यह जो चट्टान से निर्मित लावा है यह प्रवाहित हो रहा है इसे हम लो वेलोसिटी जोन के नाम से जानते हैं यह जो लो वेलोसिटी जोन है इसमें तापमान की स्थिती क्या है उस पर निर्भर करता है कि यह जो लावा है यह लावा बेसाल्ट यूगता है या ग्रेनाइट यूगता है आप जानते हैं कि बेसाल्ट कुछ पतला लावा होता है ग्रेनाइट गाढ़ा और चिपचिपा हो 100 किलोमेटर की गहराई पर तापमान की अत्यधिक्ता के कारण ये जो चट्टाने पिघल गई है इस ख्षेत्र को एस्थेनो स्फियर या दुर्बलता मंडल के नाम से जाना जाता है बच्चो ये जो दुर्बलता मंडल है मैंने आपको बताया था कि यह जो ख्षेत्र है यहाँ पर अमलिय तत्व की प्रधानता है रेडियो धर्मी तत्व जैसे जो यह जो रेडियो धर्मी तत्व है ये तत्व यहाँ पर अधिक पाये जाते हैं जो कि चट्टानों में निरं तोड़फोड की प्रक्रिया कहते थोरियम यूरोनियम जैसे जो पदार्थ है ये चट्टानों के दबने की स्थिती में चट्टानी तूटती है और तूटने से ये पदार्थों की सक्रियता यहां पर देखी गई है और इस ख्षेत्र में इनहीं पदार्थों के सक्रियता के क यह लो वेलोसिटी जोन होता है। हम इसको लो वेलोसिटी जोन इसले भी कहते हैं कि जब यहां पर भुकम्प की जो प्राथ्मिक तरंगे हैं प्राइमरी वेव से ये इस ख्शेत्र से टकराकर धीमी हो जाती है। कियोंकि तरल यह क्षेत्र है और तरलता प्राथ्मिक तरंगे जो है वो सीधी चलिए आती लेकिन यहां पर ठकराने के बाद इनकी गती कुछ धीमी हो जाती है यहीं पर इस क्षेत्र में प्रित्वी की जो घुर्णन की जो क्रिया है यह क्रिया अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग है जहां पर यह जो लो वेलोसिटी जोन है इसके उपर का जो क्षेत्र है यहां पर जो तरंगों की गती है 7.2 किलो मिटर प्रती सेकेंड की गती से यह तरंगे प्रवाहित हो रही है जबकि इसके निचले क्षेत्र में जो तरंगों की प्रवाह की गती है ये है 8.1 किलोमीटर प्रति सेकेंड इस क्षेत्र का अध्यन सबसे पहले मोहर्विदिक नामक युगोसलाविया के एक भुकम्प विज्ञानी है इन्होंने इसका अध्यन सबसे पहले किया था सन 1909 में और उसी के कारण यहाँ पर जो असानतत्यता पाई जाती है इसे मोहो डिसकंट्यूनिटी या मोहो असानतत्यता या मोहो भिन्नता तल के नाम से जाना जाता है यह जो मोहो भिन्नता तल है इसके यह क्रस्ट तक का क्षेत्र यहां तक है यानि क्रस्ट और मेंटल के बीच का क्षेत्र इसे मोहो भिन्नता तल कहते है क्रस्ट के ठीक नीचे और मेंटल का जो उपरी सता है याने लगभग 100-200 km की गहराई पर यहां पर भी घनतों में कुछ अंतर आता है और जो उपर में जो दुरबलता मंडल है उसका कुछ प्रभाव नीचे में होता है तो चटाने पूरी तरीके से सॉलिड नहीं है बलकि यहां पर भी कुछ तरल मातरा में ही चटानों की स्थिति देखने को मिलती है और उसके करण इस ख्षेतरों में एक चैनल प्रवाहित हो रही है यह चैनल गुटनबर्ग चैनल है बच्चो आप इस चैनल इसे यह चैनल है यह औसांत अत्यता नहीं है यह भिन्नता तल नहीं है बलकि यह एक चैनल प्रवाहित हो रहा है जिसे हम गुटनबर्ग चैनल कहा है गुटनबर्ग चैनल के नीचे में लगभग 700 किलोमीटर की गहराई पे एक और लेयर दिखाई दे रही है और यह जो लेयर होती है यह ग्वालिट्सिन लेयर के नाम से जानी जाती है ग्वालिट्सिन लेयर लगभग 700 किलोमीटर की गहराई पर पाई जाती है इसके बाद यह जो 100 से 700 किलोमीटर की जो गहराई का ख्षेत्र है इसे हम उपरी मेंटल कहते हैं अपर मेंटल इसे कहा जाता है यहाँ पर जो तापमान होता है लगभग 2000 सेंटिग्रेड के लगभग पाया जाता है और इस ख्षेत्र में चट्टानों का जो घनत है वह 4.7 के लगभग पाया जाता है अपर मेंटल याने 700 किलोमीटर की गहराई के बाद लोवर मेंटल प्रारम होता है और यह जो लोवर मेंटल है यहाँ 700 से 29 किलोमीटर की गहराई तक पाया जाता है एक विस्तरित ख्षेत्र में यहाँ पर द्रव्यमान भी अधिक होते हैं तो इस व्रिहत ख्षेत्र में यह लोवर मेंटल पाया जाता है लोवर मेंटल में 700 से 1000 किलोमीटर की जो गहराई है यहाँ पर एक और डिसकन्टियूनिटी का ख्षेत्र बनता है जिसे रेपिटी डिसकन्टियूनिटी कहा गया है यह 1000 किलोमीटर की गहराई पर देखा गया है इसके बाद लगभग 2780 किलोमीटर की गहराई में एक और डिसकन्टियूनिटी का अधियन किया गया है जिसको हम डाहम डिसकन्टियूनिटी डाहम असांतत्यता या भिन्नतातल कहते हैं यह जो लोवर मेंटल का ख्षेतर यह 2900 किलोमीटर की गहराई पर है 2900 किलोमीटर के कुछ उपर का जो ख्षेतर है यह पूरी तरीके से सॉलिड नहीं है बलकि यह सेमी सॉलिड हम इसे कह सकते हैं यह स्लरी की भाति है लद्धी जैसा दलदल होता है न उस प्रकार की स्थिती यहां पर पाई जाती है और इस ख्षेतर में जो डिसकंटिउनिटी है इसे गुटं बर्ग डिसकंटिउनिटी कहते हैं बच्चों मैंने यहां पर कहा गुटं बर्ग डिसकंटिउनिटी और इसके पहले मैंने लगभग 100 से 200 किलोमीटर की गहराई में एक चेनल का उले किया, इसका भी नाम गुटनबर्ग का है तो दोनों में अंतर है, एक चेनल है और एक जो है या डिसकन्टिूनिटी या भिन्नता तल यहाँ पर है तो एक यहाँ पर जो 29 सो किलोमीटर की गहराई पर है इसे हम कहते हैं गुटनबर्ग भिन्नता तल या गुटनबर्ग डिसकन्टिूनिटी इसे कहा गया है 29 सो किलोमीटर की गहराई के बाद जो निचला हिस्सा होता है यह कोर कहलाता है कोर को भी दो पार्टों में बाटा गया है अपर कोर और लोवर कोर जो अपर कोर है यहाँ पर चटानों का जो घनत निरंतर बढ़ता चला जा रहा है कोर के पास जो घनतों है यह लगभग 12 है जबकि जो अपर मेंटल है इसका घनतों 5.5 के लगभग देखा गया था कोर का घनतों अपर कोर का घनतों जो है यह 12 है और अपर कोर उन्ती सो किलो मेटर से ले करके इंकावन सो पचास किलो मेटर तक की जो दूरी है यह अपर कोर की होती है अपर कोर के नीचे में पृत्वी के केंद्र तक याने सतह से लगभग 6,371 किलो मेटर की जो गहराई है इसे लोवर कोर कहा गया है और इस लोवर कोर के क्षेत्र में तापमान लगभग 4500 डिगरी है जबकि अपर कोर का जो तापमान है यह लगभग 3000 डिगरी तक पाया जाता है बच्चों मैंने आपको बताया था कि सतह से धरात केंद्र तक पृत्वी केंद्र तक तापमान निरंतर बढ़ रहा है सतह के नीचे में तापमान बढ़ने की जो प्रवरित्ती है जैसा मैंने अभी बताया था कि लगभग 20 से 30 डिगरी तापमान जो है प्रती किलो मीटर की गहराई में बढ़ता है लेकिन यह स्थिती 40 किलो मीटर तक ही होती है 100 किलो मीटर में तापमान कितना हो जाता है 8000 से 12000 याने चट्टानों की गलनांक अवस्था आ जाती है इसके बाद तापमान में निरंतर वृद्धी औरी लेकिन यह वृद्धी दर कम है तापमान बढ़ है लेकिन तापमान बढ़ने की जो दर है यह घटते क्रम में देखी गई है और केंद्रम का तापमान जो है यह 4500 डिगरी सेंटिग्रेट होना चाहिए है तो इस प्रकार से केंद्र का तापमान सरवाधिक है लेकिन फिर भी यहाँ पर जो लोहा या फेरियम के जो तत्व पाये जा रहे हैं यह सरवाधिक यहाँ पर लोहा यह निकल यह जो है यह सबसे अधिक मात्रा में यहाँ जमा है इसका घना तो जो है लगभग सत्रह तक पाया जाता है और इसी लाउह तत्व की उपस्थिती के कारण प्रित्वी में जो चुम्बकी शक्ती पाई जाती है प्रित्वी में जो परिद्रता पाई जाती है इस्थिरता इस्थिरता मैंने गती के संब्द में बताया था कि परिक्रमन में सूर्य की जब प्रित्वी चक्कर लगा रही है तो एक निश्चित कक्ष में चक्कर लगा रह काक्ष उसका इस्थिर वहीं से प्रिथवी घूम रही है। वैसे ही प्रिथफवी जो रोटेशन कर रही तो उसकी गती में इस्थिरता है वह 24 घन्टे में एक पूरा जो परिभ्रमण करती है। तो यह प्रिथवी की स्थिरता इसे हम कहते हैं। प्रित्वी के अंदर पाई जाने वाली कठोर्ता और इसमें पाई जाने वाला गुरुत्व बल यह सभी इस केंद्र से प्राप्त होता है तो इस प्रकार से जो प्रित्वी का जो केंद्रिय भाग है यह अत्यथिक दबाव के कारण ताप भले ही अधिक है लेकिन अत्यथिक दबाव के कारण यह दुर्बल नहीं है यह तरल अवस्था में नहीं है बलकि यह कठोर अवस्था में सॉलिड इस्थिती में पाया जाता ह तो इस प्रकार से प्रित्वी का जो आधुनिक मत है इस मत का अध्यन हमें बहुत कुछ भुकम्प विज्ञान के माध्यम से प्राप्त हुआ है और यह प्रित्वी के अन्तरतम की अधुनिक इस्थिति को दर्श। इसके बाद लगभग 2780 किलोमिटर की गहराई में एक और discontinuity का अध्यन किया गया है जिसको हम डाहम discontinuity, डाहम और सांतत्यता या भिन्नतातल कहते हैं। यह जो lower mental का ख्षेतर यह 2900 किलोमिटर की गहराई पर है, 2900 किलोमिटर के कुछ उपर का जो ख्षेतर है, यह पूरी तरीके से solid नहीं है, बल्कि यह semi solid हम इसे कह सकते हैं। या slurry की भाती है, कलदी जैसा दलदल होता है न, उस प्रकार की स्थिती यहाँ पर पाई जाती है। और इस ख्षेतर में जो discontinuity है, इसे गुटन बर्ग discontinuity कहते हैं। बच्चों, मैंने यहाँ पर कहा गुटन बर्ग discontinuity और इसके पहले मैंने लगभग 100-200 किलोमीटर की गहराई में एक चेनल कवले किया है, इसका भी नाम गुटन बर्ग का है। तो दोनों में अंतर है, एक चेनल है और एक जो है यह discontinuity या भिन्नता तल यहाँ पर है। तो एक यहाँ पर जो 300 किलोमीटर की गहराई पर है, इसे हम कहते हैं गुटन बर्ग भिन्नता तल या गुटन बर्ग discontinuity इसे कहा गया है। 29 किलोमीटर की गहराई के बाद जो निचला हिस्सा होता है, यह कोर कहलाता है। कोर को भी दो पार्टों में बाटा गया है, अपर कोर और लोवर कोर। जो अपर कोर है, यहाँ पर चटानों का जो घनत्व निरंतर बढ़ता चला जा रहा है। कोर के पास जो घनत्व है, यह लगभग 12 है। जबकि जो अपर मेंटल है, इसका घनत्व 5.5 के लगभग देखा गया था। कोर का घनत्व, अपर कोर का घनत्व जो है, यह 12 है और अपर कोर 2900 किलो मेटर से ले करके 5950 किलो मेटर तक की जो दूरी है, यह अपर कोर की होती है। अपर कोर के नीचे में पृत्वी के केंद्र तक, याने सतह से लगभग 6371 किलो मेटर की जो गहराई है, इसे लोवर कोर कहा गया है। और इस लोवर कोर के क्षेत्र में तापमान लगभग 4500 डिगरी है, जबकि अपर कोर का जो तापमान है, यह लगभग 3000 डिगरी तक पाया जाता है। बच्चों मैंने आपको बताया था कि सतह से धरात केंद्र तक, पृत्वी केंद्र तक तापमान निरंतर बढ़ रहा है। सतह के नीचे में तापमान बढ़नी की जो प्रवरित्ती है, जैसा मैंने अभी बताया था कि लगभग 20 से 30 डिगरी तापमान जो है, प्रती किलोमीटर की गहराई में बढ़ता है, लेकिन यह स्थिती 40 किलोमीटर तक ही होती है। 100 किलोमीटर में तापमान कितना हो जाता है? 8000 से 12000 याने चट्टानों की गलनांक अवस्था आ जाती है। इसके बाद तापमान में निरंतर वृद्धी औरी लेकिन यह वृद्धी दर कम है, तापमान बढ़ रहा है, लेकिन तापमान बढ़ने की जो दर है यह घटते क्रम में देखी गई है। और केंद्र का तापमान जो है यह 4500 डिगरी सेंटिग्रेट होना चाहिए। है, तो इस प्रकार से केंद्र का तापमान सरवाधिक है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो लोहा या फेरियम के जो तत्व पाए जा रहे हैं। यह सरवाधिक यहाँ पर लोहा या निकल यह जो है, यह सबसे अधिक मात्र में यहाँ जमा है, इसका घना तो जो है लगभग 17 तक पाया जाता है। और इसी लावह तत्व की उपस्थिती के कारण, परिथ्वी में जो चुम्बकी शक्ती पाई जाती है, परिथ्वी में जो परिदर्ता पाई जाती है, इस्थिर्ता मैंने गती के संबन में बताया था, कि परिक्रमन में सूर्य की जब परिथ्वी चक्कर लगा रही है, तो प्रित्वी जो rotation कर रही तो उसकी गती में स्थिरता है वो 24 घंटे में ही एक पूरा जो परिभ्रमन करती है तो ये प्रित्वी के स्थिरता इसे हम कहते हैं प्रित्वी के अंदर पाई जाने वाली कठोरता और इसमें पाई जाने वाला गुरुत्व बल यह सभी इस केंद्र स प्राप्त होता है तो इस प्रकार से जो प्रित्वी का जो केंद्री भाग है ये अत्यधिक दबाव के कारण ताव भले ही अधिक है लेकिन अत्यधिक दबाव के कारण यह दुर्बल नहीं है यह तरल अवस्था में नहीं है बलकि यह कठोर अवस्था में solid इस्थिती में पाया जाता है तो इस प्रकार से पृत्वी का जो आधुनिक मत है इस मत का अध्यन हमें बहुत कुछ भुकंप विज्ञान के माध्यम से प्राप्त हुआ है और यह प्रित्वी के आधुनिक इस्थिती को प्रित्वी के अंतरतम की आधुनिक इस्थिती को दर्शाता है